Hello dear students, welcome to AAA Bright Academy. उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम एक और एग्ज़ाम के reasoning के आंसर्स एंड सोल्यूशन डिस्कस करेंगे। ये एग्ज़ाम पंजाब में excise inspector की पोस्टें आई थी। जो ये एग्ज़ाम हुआ था मई 2023 में हुआ था। तो इस एग्ज़ाम में reasoning के किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आए थे, कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, हम ये जो प्रीवियस पेपर डिस्कशन की सीरीज़ जो चला रहे हैं, यहाँ से हम यही टारगेट कर रहे हैं कि आप लोगों का जो आप लोगों के जो अपकमिंग एग्ज़ाम है उसके लिए टारगेट वाले जो टॉपिक्स हैं वो पहले रहें, जो आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं पहले रहें, कंफर्मेशन टॉपिक्स, प्रोबेबिलिटी टॉपिक्स। तो स्टार्ट करते हैं फिर हम आज का वीडियो। इस एग्ज़ाम में reasoning के कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आए थे। तो जैसे कि हम हर एक एग्ज़ाम में देख रहे थे कि सीरीज़ के जो क्वेश्चंस हैं वो आते ही आते हैं, तो अपकमिंग एग्जाम के लिए ये हम टारगेट रखेंगे इस पूरे के पूरे टॉपिक को। सीरीज़ सीरीज़ में नंबर सीरीज़ और लेटर सीरीज़ जैसे कि दो पार्ट्स रहते हैं। नंबर सीरीज़ आपका मैथ्स में भी पूछा जा सकता है, reasoning में पूछा जा सकता है एज अ अर्थमेटिक reasoning. तो क्वेश्चन आया था find the missing term in the series. Series is three twenty sixty three one forty four and two seventy five. जैसा कि हम यहाँ पे क्लासेस में ये सीखते हैं, हम ये सिखाते हैं कि जैसे सीरीज़ का एक पैटर्न होता है, उस पैटर्न के हिसाब से ऑपरेशन यूज़ होते हैं, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड। जैसे कि यहाँ पे एक सीरीज़ थी three twenty sixty three one forty four two seventy five, तो इंक्रीज़ करी थी, तो इंक्रीज़ में ईदर प्लस और या तो क्या होता है अपने पास मल्टीप्लिकेशन। तो जैसे कि यहाँ पे थ्री से ट्वेंटी, ट्वेंटी से sixty three, then forty four, then two seventy five, या तो यहाँ पे डबल हो सकता है या तो यहाँ पे डिफरेंस से भी कर सकते थे। तो इसमें अगर हम बात करें थे कि थ्री और ट्वेंटी का जो डिफरेंस था वो कितना था अपने पास सेवनटीन, ट्वेंटी से सिक्सटी थ्री का जो डिफरेंस था वो कितना था अपने पास फोर्टी थ्री, then sixty three और वन फोर्टी फोर का जो डिफरेंस था वो कितना था, सिक्सटी थ्री में कितना ऐड करें कि वन फोर्टी फोर आ जाए, तो इसमें डिफरेंस था eighty one. Sixty three plus eighty one is equal to one forty three, one four six eight fourteen. One forty four और टू सेवेंटी फाइव का जो डिफरेंस है वो कितना था, वन फोर्टी फोर में कितना ऐड करें कि टू सेवेंटी फाइव आ जाए, four one five four three seven one one two. तो ये डिफरेंस था थ्री ट्वेंटी का प्लस सेवनटीन, ट्वेंटी सिक्सटी थ्री का प्लस फोर्टी थ्री, सिक्सटी थ्री one forty four का plus eighty one and one forty four plus one thirty one is equal to two seventy five. Then ये जो गैप है, इस गैप का भी फर्दर हम गैप देखते हैं क्या बनता है। तो 17 से 43 बनाना, तो 17 में हम कितना ऐड करें कि 43 आ जाए, तो 17 में हम 26 की एडिशन करते हैं तो 43 आता है, जैसे seven six thirteen one two three and एक फोर। देन 43 में कितना ऐड करें कि 81 आ जाए, वो अपने पास आ जाता है थर्टी एट, थर्टी एट। देख लो forty three plus thirty eight is equal to eighty one, eight three eleven and four three seven one eight. और एडी वन में कितना ऐड करें कि वन थर्टी वन आ जाए, तो इसमें एडिशन बनती है टोटल फिफ्टी की एडिशन बनती है। तो अब इसमें जो डिफरेंस था वो कांस्टेंट था, ट्वेंटी सिक्स और थर्टी एट का डिफरेंस कितना आया ट्वेल्व, थर्टी एट और फिफ्टी का डिफरेंस कितना आया ट्वेल्व। तो हम अज्यूम करते हैं कि अगला डिफरेंस भी कितना आना चाहिए ट्वेल्व। ट्वेल्व के according fifteen, fifty plus twelve is equal to sixty two, और सिक्सटी टू जो है वो इसमें गैप बना के यहाँ पे जो बनता है सिक्सटी टू का गैप बना के one thirty one plus sixty two, तो one thirty one plus sixty two कितना हो जाता है यहाँ पे टू वन थ्री और six three nine and one ninety three. I think one ninety three की यहाँ पे एडिशन होगी, तो two seven five, two seven five plus one ninety three कितना हो जाता है फाइव थ्री एट, तो एट हर ऑप्शन में है, एक दो ऑप्शन को छोड़कर। Then seven nine sixteen हो गया, तो यहाँ से हम क्लियर आंसर दे सकते हैं क्योंकि यहीं पे दिख रहा है आंसर फोर सिक्सटी एट, बाकी हम एडिशन करके देख सकते हैं। तो इसमें क्या था कि डिफरेंस का डिफरेंस है, ठीक है। इन अदर वे मल्टीप्लिकेशन भी कहीं ना कहीं यूज़ हो सकती थी, बट अगर हम डिफरेंस से करें तो यहाँ पे भी इसका लॉजिक वन रहा था। तो difference then difference then difference same, then apply किया ट्वेल्व सिक्सटी टू, then apply किया वन नाइन्टी थ्री, तो two seventy five plus one ninety three is equal to four sixty eight, इसका क्या बनता है आंसर, राइट। तो एक यहाँ पे सीरीज का क्वेश्चन आया था अपने पास। नेक्स्ट, नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे आ, कंपैरिजन होता है सिमिलैरिटी का, जिसे हम एनालॉगी में भी कन, आ, देख सकते हैं इस टॉपिक को। तो choose the pair of word from among the given option that will uh, fill the blank so that the sentence becomes true and meaningful. तो हमें यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पे ऐसा पेयर चूज़ करना है जो एक लाइन को क्या कर दे, मीनिंगफुल बना दे और वो चीज़ ट्रू भी हो। तो यहाँ पे जो इसका आंसर था वो था अपने पास सी ऑप्शन, जो कि सी ऑप्शन पुट करने पर ये एक मीनिंगफुल बनता है और एक ट्रू स्टेटमेंट बनती है कि यहाँ पे क्या है, bottle is to cork as box is to lid, ठीक है, मीनिंगफुल ये बनता है इसका, क्योंकि जो लिड है ये कवर करने के लिए यूज़ होता है, किसके लिए, बॉक्स के लिए। Lid is used to cover the box, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, बॉटल, तो जैसे कि lid is use to cover the box, similarly cork is use to cover the bottle, ठीक है। तो इसका जो आंसर था bottle is to cork and box is to lid, तो सी ऑप्शन यहाँ पे इसका अप्रोप्रिएट मीनिंग बनता था, मीनिंगफुल एंड ट्रू। तो ये एक एनालॉगी बेस्ड क्वेश्चन था। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास जो आया था आ, वो आया था अपने पास क्लासिफिकेशन टॉपिक का, जिसमें फोर ऑप्शन में एक डिफरेंट होता है, वो हमें चूज़ करना था। Choose the odd numerical value, ठीक है, यहाँ पे न्यूमेरल नंबर दे रखे हैं इन द फॉलोइंग क्वेश्चन 140। ये ब्राइट की reasoning की बुक में भी क्वेश्चन था, ठीक है। तो वहाँ पे जो स्टूडेंट्स थे हमारे वहाँ पे उनको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं हुई कि साफ साफ यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर ही पता था उनको। तो इसमें जो लॉजिक था <clears throat> वो हर ऑप्शन का जो भी स्मॉलर नंबर है, हर ऑप्शन का स्मॉलर नंबर है उसको मल्टीप्लाई किया है थ्री से। तो मल्टीप्लाई थ्री के बाद प्लस कितना है फाइव, तो फोर्टी फाइव इंटू थ्री होता है वन थर्टी फाइव प्लस फाइव कितना होता है वन फोर्टी। <clears throat> तो थर्टी फाइव और वन टेन का रखा कि smaller number thirty five into three one zero five, one zero five plus five is equal to hundred and ten. उसके बाद जो डी ऑप्शन है <clears throat> वो है twenty five is smaller, smaller number को मल्टीप्लाई किया है थ्री से, seventy five plus five is equal to bigger number eighty, जबकि हंड्रेड एंड थर्टी में थर्टी स्मॉलर तो thirty into three ninety, ninety plus five is equal to ninety five, जबकि यहाँ पे हंड्रेड था। तो सी ऑप्शन इज़ डिफरेंट इनसे जो ए ऑप्शन और बी ऑप्शन और डी ऑप्शन थे। तो एक क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन यहाँ पे आया था। Next next question coding decoding topic. Again again जो टॉपिक अभी तक हमने uh, जो इंपॉर्टेंट डिस्कशन करे हैं हर एक एग्जाम के लिए वही बार बार रिपीट हुए हैं। सीरीज, एनालॉगी, क्लासिफिकेशन, देन अपने पास क्या है, अपने पास कोडिंग एंड डिकोडिंग। तो इसमें जो E is equal to five, pen is equal to thirty five, page is equal to what. यहाँ पे जो लॉजिक था, जो इनकी न्यूमेरिक पोजीशन वैल्यू होती है, ई की पोजीशन होती है फाइव, तो यहाँ पे फाइव बन गया, ठीक है। पेन में क्या हुआ कि जैसे P का प्लेस होता है सिक्सटीन, E का प्लेस होता है फाइव और N का प्लेस होता है फोर्टीन। तो उसने क्या किया, जैसे E फाइव है तो एडिशन करके पाँच ही बनेगा, किसके साथ एडिशन करें, इसलिए ऐड डायरेक्टली। बाकी पेन सारे के सारे प्लेस वैल्यू ऐड कर दी, sixteen plus five twenty one, twenty one plus fourteen is equal to thirty five. तो सिमिलरली पेज, पेज सिक्सटीन, ए कितना है one, sixteen plus one seventeen, seventeen plus seven, seventeen plus seven, तो सेवनटीन प्लस सेवन कितना होता है twenty four, twenty four plus five is equal to twenty nine. तो इसका आंसर क्या था, सी ऑप्शन। तो लॉजिक था एडिशन करी है जो इनकी पोजीशंस है फ्रॉम लेफ्ट, तो सिक्सटी नाइन का आंसर सी ऑप्शन अपने पास बना था। <clears throat> नेक्स्ट नेक्स्ट ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन था ये, एंड reasoning में हमने ये ब्लड रिलेशन टू में रखा हुआ है, जिसमें जो थर्ड टाइप कवर हम करते हैं, पॉइंटिंग uh, वाले क्वेश्चंस आते हैं। If Anil says Ravi mother is the only daughter, is the only daughter of my mother, of my mother, how is Anil related to uh, Ravi. तो क्वेश्चन में कहता है, अनिल कहता है रबीज मदर, तो सबसे पहले हमने प्लेस किसका बनाया, रवि का। देन रबीज मदर, रवि के जो मदर है, अनिल ये बोल रहा है, अनिल ये बोल रहा है कि रवि, रबीज, रवि के मदर, रबीज मदर इज, ये जो है, ये जो है इज द ओनली डॉटर, ये जो मेंबर है ये ओनली डॉटर है। अगर ये ओनली डॉटर तो यहाँ पे पेरेंट्स होंगे जिनकी ये ओनली डॉटर होगी, बट इसकी कोई सिस्टर नहीं हो सकती, इसकी कोई सिस्टर नहीं हो सकती, राइट। पर ये ओनली डॉटर किसकी है, only daughter of my mother, only daughter of my mother.
अब only daughter of my mother के लिए अगर मैं बताऊं कि ये ओनली डॉटर बनाना है हमें, इसको किसका ओनली डॉटर बनाना है, माई। माई वर्ड रिप्रेजेंट करता है जो स्पीकर होता है, तो स्पीकर इज अनिल। अगर मैं बात करूं अनिल, ये जो माई वर्ड है वो क्या आ गया, अनिल। माय मदर, अनिल के मदर, और जो अनिल के मदर है ओनली डॉटर उसकी हैं ये। तो देख लो, Ravi's mother is the only daughter. Ravi की जो मदर है, ये मदर जो है ये ओनली डॉटर है। ओनली डॉटर है तो किसकी ओनली डॉटर किसकी है, जो अनिल के मदर है, तो अनिल के मदर की ओनली डॉटर है। तो अनिल के मदर और मदर की ओनली डॉटर, इसका मतलब यहाँ पे केस क्या हो गया अपने पास, सिबलिंग्स का केस हो गया अपने पास। तो यहाँ पे ओनली डॉटर के वजह से यहाँ पे इसको क्या होना पड़ा, इसका ब्रदर। तो ठीक है, अनिल के मदर की ओनली डॉटर मतलब जो इसकी सिस्टर हो। अब कहता है how is Anil related to Ravi, Anil related to Ravi, तो जिसका आंसर आता है मैटरनल अंकल। अंकल ऑप्शन में नहीं था, तो इसका आंसर क्या था, none of this, none of this, right. तो एक यहाँ पे ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन बना था। नेक्स्ट डायरेक्शन टॉपिक का क्वेश्चन था, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन था। Raju drives 25 kilometre north and turns left. तो एक स्टार्टिंग पॉइंट हम बनाते हैं, तो उसने कहा स्टार्टिंग पॉइंट से कितना, 25 और 25 in which direction, north. North में ये लेफ्ट और ये क्या होता है, राइट, ठीक है। And then turns left, left का मतलब होता है 90 degree, and travels 5 kilometre, 5 kilometre. अब 5 kilometre and reaches to point O, तो यहाँ पे एक पॉइंट कौन है, O. He then turns right, इस डायरेक्शन में इधर लेफ्ट होता है, इधर क्या होता है, राइट, देन टर्न्स राइट, तो राइट उसने यहाँ पे कहा तो ये राइट टर्न आ गया, पिछली लाइन का नेक्स्ट लाइन का 90 डिग्री का angle, and covers another five, another 5, and 5 के बाद आफ्टरवर्ड टर्न्स टू ईस्ट। अब हर पॉइंट पे north south east direction and then east and rise 5, parallel बनेगा तो पैरेलल 5 है, 5 है तो ये क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। यहाँ पे पहुंच गया at last. How much distance in kilometre he has to travel to go back to the starting point. तो कहता है यहाँ से उसे स्टार्टिंग पॉइंट तक जाने के लिए फिर से कितना कवर करना पड़ेगा। तो डिस्टेंस जब पूछा है तो हमेशा शॉर्टेस्ट रूट से बताना है। तो यहाँ से यहाँ जाने के लिए वापस उसे कितना ट्रैवल करना पड़ेगा, यहाँ से यहाँ जाने के लिए 5 यहाँ तक हो गया, और ये कितना हो गया 25। तो 25 और 5 अपने पास कितना हो गया 30। तो ऑप्शन इसका क्या बन जाता है, ए ऑप्शन। तो टोटल कुल मिला के अपने पास यहाँ से यहाँ जाने के लिए 5 और ये कितना हो गया 25। तो 5 प्लस 25 इज इक्वल टू अपने पास क्या हो जाता है 30। ए ऑप्शन इसका आंसर था अपने पास। नेक्स्ट तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन अपने पास बना था वो अपने पास जो बना था कैलेंडर टॉपिक का क्वेश्चन, ठीक है जी, कैलेंडर टॉपिक का क्वेश्चन। एंड अगेन ये आ, हमारी ब्राइट आ, की जो reasoning की बुक है वो उसी का ही क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन डायरेक्टली। तो इसमें भी जो स्टूडेंट्स है ब्राइट के कोई प्रॉब्लम नहीं थी क्योंकि बना बनाया आंसर उनको पता था। Which two months in a year have the same calendar, जबकि सेम कैलेंडर का मतलब होता है सेम डेट सेम डे। तो पूरे साल में बहुत से ऐसे मंथ्स होते हैं जिनका पेयर बनता है एक दूसरे के साथ सेम कैलेंडर का, और उनमें से एक ऑप्शन होता है, काफ़ी ऑप्शंस हैं, उनमें से एक पेयर होता है अप्रैल जुलाई का। तो ये सारी की सारी चीज़ें क्या है, कुछ रिजल्ट बेस्ड होती हैं जो हम प्रॉपरली करवाते हैं क्लासेज में। तो ये उन रिजल्ट्स में से था कि जो हमने याद करवाया था। तो अप्रैल एंड जुलाई ये क्या था इनका सेम कैलेंडर, और ये सेम कैलेंडर एक्चुअली होता है अप्रैल और जुलाई का। आप देखोगे कैलेंडर तो फर्स्ट अप्रैल और फर्स्ट जुलाई को जो डे होगा वो सेम होगा दोनों को, और एंड तक अपना जो है जैसे अप्रैल की जो एंडिंग है और जुलाई की जो एंडिंग है, मींस कि जैसे अप्रैल में कितने दिन होते हैं थर्टी डेज़ और जुलाई में कितना थर्टी वन, तो वन टू थर्टी तक तो पेयर सारा क्या सेम। तो which two months in year same date same day have the same calendar, तो उनका आंसर था अपना सी ऑप्शन। तो ये एक कैलेंडर क्वेश्चन था। Next next arithmetic operation, symbol and notation बोल सकते हैं, अर्थमेटिक ऑपरेशन बोल सकते हैं। तो put the correct mathematical sign in the following question form the given alternate. तो 33 question mark 11 question mark 3 question mark 6 is equal to 115। तो आपको ये जो क्वेश्चन की अप्रोच होती है ये होती है बाई ऑप्शन होती है, तो बाई ऑप्शन आपको चलना होता है इसके लिए। तो 73 में ये आपको ऑप्शन वाइज करना था, A option then B option then C और डी। तो इसमें अब वैसे तो बाई ऑप्शन अप्रोच होती है, तो इसका जो आंसर था वो क्या था, बी ऑप्शन। तो बी ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या हुआ, 33 क्वेश्चन मार्क पहला क्या है मल्टीप्लाई, बी ऑप्शन की approach, then 11 next question mark next sign divide 3 अपने पास 3 के बाद क्वेश्चन मार्क देन अगला sign minus then 6 is equal to 115। तो अब 33 इंटू इलेवन होता है 363 divide by 3 minus 6, 363 divide by 3 is equal to 1 2 1, 1 2 1 minus 6 is equal to 115। तो जो इसका आंसर था वो क्या था, बी ऑप्शन 115। तो एक सिंबल नोटेशन अर्थमेटिक प्रॉब्लम से एक क्वेश्चन था, अर्थमेटिक reasoning से। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आया था नॉन वर्बल वाले पार्ट से। नॉन वर्बल में ये जो टॉपिक है ये था सीरीज का टॉपिक, ठीक है। नॉन वर्बल में भी एक सीरीज आती है। Select the figure from among the answers figure which will continue the same series as established by the five problem figure. तो ये प्रॉब्लम फिगर है A B C D E, हमें एफ वाली फिगर बनानी है। तो इसमें कंसेप्ट अलग अलग तरह से होते हैं, जिसमें पहला कंसेप्ट क्या था, फर्स्ट बॉक्स में एक लाइन थी, तो एक रोटेशन होती है क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। तो ए से बी में हमने देखा कि एक लाइन सेम टू सेम दिख रही है, बट एक लाइन की एडिशन हो रही है।
तो यहाँ पे हमने क्या देखा, ए टू बी में एक पार्ट की एडिशन हो रही है, जो ये स्मॉलर पार्ट है, हम एक काउंट कर लेंगे, एक पार्ट की एडिशन हुई। देन बी से सी में क्या हुआ, पहले तो ये स्टेप मूवमेंट हुई, ठीक है, यहाँ से पहले इस वाली साइड में गया, एक स्टेप मूव हुआ, एक स्टेप मूव होने पर एक पार्ट ऐड किया। देन बी से सी में क्या हुआ, पहले ये पार्ट देखो, ये पार्ट कंप्लीट आ गया, एक एक साइड और मूव हुआ, देन यहाँ पे ये वाला पार्ट यहाँ तक आ गया। उसके बाद पहले ए से बी में एक पार्ट ऐड किया, बी से सी में दो पार्ट ऐड किया, बट दो पार्ट के लिए पहले हाफ को कंप्लीट बनाया फिर एक पार्ट। तो मतलब जैसे ये लाइन है तो मैं इसको एक पार्ट बोल रहा हूँ, इसको एक पार्ट बोल रहा हूँ, ठीक है जी, आप लोग समझना। यहाँ पे ए से बी में क्या हुआ, एक साइड मूव हुआ इस साइड से इस side, then as it is एक पार्ट ऐड हुआ। बी से सी में फिर एक साइड मूव, पहले एज इट इज़ ये लाइन आ गई, फिर ये लाइन एज इट इज़ आ गई, देन एक पार्ट और दो पार्ट ऐड हो गए, ठीक है जी, अब दो पार्ट ऐड हो गए। सी से डी में फिर एक साइड और मूव किया, कर तो रहे एक एक साइड मूव, ठीक है, एक साइड मूव हुआ तो ये लाइन आ गई यहाँ पे, ये लाइन भी आ गई यहाँ पे, ये लाइन आ गई यहाँ पे, और उसके बाद एक पार्ट और ऐड किया। तो सी से डी में क्या हुआ, एक पार्ट ऐड हुआ, साइड एक ही मूव हुई। अब डी से ई में भी क्या होगा, अगेन एक पार्ट ऐड होना, एक साइड मूव होगी, तो देखो तीन की तीन साइड यहाँ पे मूव होगी, एक दो तीन, एक दो और तीन। उसके बाद दो पार्ट ऐड हुए, दो पार्ट मतलब एक और दो। तो अब क्या होगा कि एक पार्ट दो पार्ट ऐड, एक पार्ट दो पार्ट ऐड। अब ई से एफ में क्या होगा, ई से एफ में क्या होगा, अब ये साइड है, पहले चार की चार उधर जाएंगी, एक दो तीन और चार। अब क्या होगा कि एक ही पार्ट ऐड होगा, तो कैसे ऐड हो रहा था, इस तरीके से ऐड हुआ। तो यहाँ पे जो ऑप्शन बनता है वो क्या बनता है, ए ऑप्शन, ठीक है जी। तो एक यहाँ पे नॉन वर्बल का क्वेश्चन आया था अपने पास। नेक्स्ट नेक्स्ट अगेन यहाँ पे जो क्वेश्चन आया था वो नॉन वर्बल का क्वेश्चन था, बट ये नॉन वर्बल में एनालॉगी क्वेश्चन, एनालॉगी टॉपिक का क्वेश्चन था, एनालॉगी बोल सकते हैं, एनालॉजी बोल सकते हैं हम इसको। और figure A and B are related in a particular, तो ए और बी रिलेट है, तो यही रिलेशन आपको सी टू डी में अप्लाई करना होता है। Establish the same relationship between figure C to D by choosing a figure, जो ऑप्शन में हमें दे रखी है। तो सबसे पहले ए टू बी का जो सीक्वेंस है, इसमें वही रोटेशन कंसेप्ट होता है। जैसे ये पार्ट है तो इसके हम इक्वल पार्ट्स होते हैं, वैसे कर, ये कंप्लीट है, तो यहाँ से यहाँ इसे बोलते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। अगर मैं एंटी क्लॉकवाइज चलूँ तो वही एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ऐसे चलते हैं। अब ए टू बी में क्या हुआ, सारी figure as it is as it is, बस बीच की जो मूवमेंट है वो चेंज है। अब इसकी जो एरो है वो इधर वाली साइड है और बी की जो एरो है वो इधर वाली साइड है। तो हम देखते हैं छोटा रूट से कितना मूव हुआ, यहाँ से यहाँ एक स्टेप, यहाँ से यहाँ दो स्टेप, यहाँ से यहाँ तीन स्टेप आ गया। तो कितने स्टेप मूव हुआ, ए से बी में तीन, और किस में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ए टू बी। देखो ये एरो इस साइड है, एक स्टेप, दो स्टेप और तीन स्टेप आगे इस साइड एरो, तो same to same C to D में तीन क्लॉकवाइज पुट करेंगे। ये एरो इस डायरेक्शन को है, तो अब इसकी क्या होगी, यहाँ से यहाँ एक, दो और तीन, तो जो एरो होगी वो इस तरफा होनी चाहिए, तो इस तरफा होनी चाहिए, तो कौन सा ऑप्शन बनता है, डी ऑप्शन, राइट। तो ये उस एग्ज़ाम में reasoning के क्वेश्चन आए थे जिसमें हमने क्या देखा, अपने पास नंबर सीरीज़ का क्वेश्चन था, हमने देखा क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन था, हमने देखा एनालॉजी का क्वेश्चन था। एनालॉजी अपना वर्बल में भी आया और नॉन वर्बल में भी आया। सीरीज़ आपका नॉन वर्बल में भी एक क्वेश्चन आया और वर्बल में भी एक क्वेश्चन आया। देन हमने ब्लड रिलेशन टॉपिक देखा, डायरेक्शन टॉपिक देखा, कैलेंडर टॉपिक देखा। तो ये जो टॉपिक्स हैं ये क्लास में कंप्लीट बताए जाते हैं, ठीक है जी। अगेन एक और क्वेश्चन अपने पास आया था जो कि अपने पास सेम टू सेम बात करें कि इनमें से आपको देखना है कि कौन डिफरेंट है। अगेन क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन भी इधर आ गया, ठीक है। तो इसमें जो कंसेप्ट था कि इनमें से एक डिफरेंट है, तो ये क्या था, एक दूसरे की वाटर इमेज थी। जैसे कि ये एरो है तो ये उल्टा हो गया, ठीक है। ये भी एक दूसरे की वाटर इमेज है, ये भी एक दूसरे की वाटर इमेज है, पर ये एक दूसरे की वाटर इमेज नहीं है। तो इसका आंसर क्या था, डी ऑप्शन। तो यहाँ पे नॉन वर्बल से टोटल अपने को तीन क्वेश्चन मिले थे। एग्ज़ाम बहुत इजी था, बट बाकी कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं, दो तीन क्वेश्चन जो एज इट इज़ ब्राइट की बुक से ही आगे थे। तो ऐसा है कि हमें अगर कोई गाइडेंस की ज़रूरत है, ऑफलाइन कोचिंग, तो गवर्नमेंट एग्ज़ाम की आप प्रॉपरली ऑफलाइन कोचिंग ले सकते हैं, जिसके एग्ज़ाम जिसके जो बैचेज़ हैं हमारे एवरी मंथ स्टार्ट होते रहते हैं, फोर टू फाइव बैचेज़ हैं। डेली थ्री टू फोर आवर्स की क्लासेस रहती हैं, फोर टू फाइव मंथ्स का बैच होता है। आपको लगता है कि हमें किसी एग्ज़ाम में हम एग्ज़ाम दे रहे थे बट कहीं पे हम रह रहे हैं, कहीं पे लैक हो रहा है, आप बेस्ट गाइड हम यही कर सकते हैं कि आपको कोचिंग लेनी चाहिए, ठीक है। ऑफलाइन कोचिंग प्रोवाइड करते हैं, थ्री टू फोर आवर्स की क्लासेस डेली की डेली होती हैं, फोर टू फाइव मंथ्स का एक पूरा बैच रन करता है और ए टू जेड कंप्लीट चीज़ कराई जाती है, फ्रॉम बिगिनिंग मीन्स ज़ीरो से स्टार्ट कराया जाता है। इसमें स्टडी मटेरियल जो नोट्स वगैरह बुक्स वगैरह हैं वो एकेडमी ही देता है, अपने नोट्स रहते हैं हमारे, आ, एक एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग क्या सिलेबस रहता है। मॉक टेस्ट एवरी वीक रहते हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन भी यहाँ पे अवेलेबल होते हैं, जो कि एप्लीकेशन पे हम करवाते हैं। बेस्ट रिजल्ट रहेगा एकेडमी का। आप यहाँ पे चाहे आप हमारा टेलीग्राम चैनल है, हमारा यूट्यूब चैनल है, आप उस पर देख सकते हो, या कोई रेफरेंस है आप वहाँ पे पता कर सकते हो। सारे के सारा वीडियो कोर्स जो आपको यहाँ पे ऑफलाइन करवाते हैं, एक रिकॉर्डेड लेक्चर का कोर्स भी हम आ, है आ, उस उसको भी आप परचेज़ कर सकते हो, बट बट जो ऑफलाइन कोचिंग ले रहा है उसके लिए हम वीडियो कोर्स का एक्सेस फ्री में देते हैं। लाइफ टाइम की वैलिडिटी आपकी रहती है, टिल सिलेक्शन आप आ सकते हो। ये एकेडमी का एड्रेस है AAA Bright Academy, sector fifteen है, मध्य मार्ग, चंडीगढ़। और आपको किसी भी चीज़ की कोई क्वेरी करनी है regarding offline coaching, online coaching या तो फिर नोट्स के लिए आप double nine double eight double four double two double zero पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
अगर आपको वीडियो कोर्स परचेज़ करना है, इसके लिए आपको एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। आप ऑफलाइन कोचिंग नहीं लेना चाहते हो, आप कहीं दूर रहते हो, प्रॉब्लम है यहाँ पे आने की, तो आप घर बैठ के भी इस कोर्स को परचेज़ कर सकते हो, वहाँ से भी आप कोचिंग ले सकते हो। वीडियो कोर्स सेम सारे एग्ज़ाम्स के लिए कंडक्ट रहेगा। एप्लीकेशन Android और iOS दोनों में चलेगी। वीडियो कोर्स जो है वो सारे एग्ज़ाम के लिए रहेगा। आपको पर्टिकुलर जो कोर्स चाहिए जिस एग्ज़ाम के लिए आप बाय कर सकते हो। और इसके लिए कोई क्वेरी है तो double nine double eight double four double two double zero पे पूछ सकते हो कि इसमें जो कूपन कोड होते हैं, कोई डिस्काउंट होता है तो आपको मिल जाएगा। फुल सिलेबस इसमें भी हम कवर करवाते हैं, 500 प्लस वीडियोस रहते हैं, नोट्स हमारे पीडीएफ फॉर्म में रहेंगे और नोट्स आप हार्ड कॉपी भी यहाँ से मंगवा सकते हो, बाई पोस्ट हम सेंड कर सकते हो, उसका भी हम बता देंगे। वॉच कर सकते हो पहले डेमो वीडियोस, अगर आपको परचेज़ करना है, आपको किंतु परंतु रहती है तो आप पहले डेमो वीडियोस देख लो, आपको लगता है सही है देन आप परचेज़ कर सकते हो। इसमें मॉक टेस्ट क्विज फ्री रहेंगे, आप हर एक वीडियो को अनलिमिटेड टाइम वॉच कर सकते हो, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। वैलिडिटी वन ईयर की रहती है कोर्स की, और ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इसके लिए कोई भी क्वेरी रहती है आप double nine double eight double four double two double zero पे व्हाट्सएप या कॉल भी कर सकते हो। अगर आपको हार्ड कॉपी चाहिए बुक्स वगैरह, नोट्स वगैरह की, जो भी एग्ज़ाम रहते हैं बैंकिंग के, एसएससी के और स्टेट के, तो आपको वो भी नोट्स मिल जाएंगे। सारा स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। हार्ड कॉपी प्रिंटेड नोट्स रहेंगे हमारे और नोट्स इंग्लिश मीडियम में रहेंगे। इसमें हम मॉक टेस्ट का एक्सेस फ्री दे देते हैं। जो नोट्स बाय करता है, नोट्स के जो चार्जेस हैं फोर थाउजेंड रहेंगे। अगर आपको नोट्स बाय करने हैं तो आपको double nine double eight double four double two double zero पे कॉन्टैक्ट करना होगा। आप व्हाट्सएप करो, मैसेज आपको रिप्लाई मिलेगा, देन आप वहाँ पे अपनी सारी क्वेरी डिस्कस कर सकते हो। देन नेक्स्ट वीडियो में हम फिर एक और एग्ज़ाम के आंसर्स एंड सोल्यूशन डिस्कस करेंगे। Till then take care, bye bye.